हेलो दोस्तों, फ़ार्मिंग लाइन चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हम आगे से और भी अच्छी अच्छी सी जानकारी आपको देते रहें। तो दोस्तों, आज हम जो वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं वो है फूल पहने के बारे में, जिसे हम बच्चेदानी का बाहर आना कहते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप देख रहे हैं एक भैंस है जो वो जब गोहा करने को करती है तो फूल उसकी बाहर आ रही है। तो दोस्तों, इसके कारण क्या होते हैं? इसका कारण होता है बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो जाना। तो दोस्तों, इन्फेक्शन होती कैसे? जैसे जब पशु बैठा होता है और फूल बाहर आ जाती है तो उसको मिट्टी लग जाती है, जो जर्म लग जाते हैं उस उनके कारण उस उन पर जख्म हो जाते हैं और जख्म होने के कारण अंदर स्वेलिंग बहुत ज़्यादा हो जाती है और इन्फेक्शन हो जाती है। तो दोस्तों, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? इसके लिए दोस्तों, मैं आपको कुछ इंजेक्शन बता रहा हूँ। जैसे एक इंजेक्शन है वीटासेफ, बहुत ही बढ़िया एंटीबायोटिक है। तो दोस्तों, वो साढ़े चार ग्राम का एक इंजेक्शन वो लगाना है, साथ में मेलोनेक्स प्लस तो बीस एम एल वो लगाना है, उससे अंतड़ियों की स्वेलिंग जैसे ये गोहा करने में ज़ोर लगा रही है वो भी सही हो जाएगा। और साथ में आपने लगाना है फ्रोसीमाइड, जिसे हम लासेक्स भी बोलते हैं और सेलेक्स भी बोलते हैं। कई तरह कई कंपनियों के इंजेक्शन आती हैं ये। और साथ में दोस्तों एक सीकल इंजेक्शन लगा देना है, जिससे ये ज़ोर मारना बंद कर देगी। तो दोस्तों, ये ट्रीटमेंट कम से कम तीन दिन तक चलना चाहिए। और हाँ, साथ में अगर आप पशु को ज़्यादा चारा, सूखा चारा डाल रहे हो जहाँ आप फीड ज़्यादा डाल रहे हो तो वो कम कर दें और हरा चारा ज़्यादा डालना शुरू कर दें, इससे भी बहुत सा बहुत फ़ायदा हो जाएगा। तो दोस्तों, इसके साथ साथ ही आप जब भी फूल बाहर आए तो उसे जो लाल दवाई कहते हैं उससे धोना है। तो उसको धोकर उससे ही फूल को अंदर डालना है, वैसे अंदर नहीं डालना, उससे भी इन्फेक्शन कम हो जाती है। तो दोस्तों, आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताना। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।